प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, एजुकेशन स्कूल यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे थे timeanddistance, जिसकी छः क्लास पहले हो चुकी हैं, जिसमें हमने 48 क्वेश्चन सोल्व कर लिए थे। क्वेश्चन नंबर 49, दो कस्बे ए तथा बी एक दूसरे से 500 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हैं। एक रेल प्रातः 8 बजे ए से बी की ओर 70 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से रवाना होती है। दूसरी रेल बी से प्रातः 10 बजे 110 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से ए की ओर रवाना होती है। दोनों रेलगाड़ियां कब मिलेंगी? देखो भाई, दो कस्बे हैं ए और बी, क्या बताया दूरी की इसके बीच में 500 किलोमीटर। एक रेल प्रातः 8 बजे ए से बी की ओर यहां से चलती है प्रातः 8 बजे 8 ए एम पे, और स्पीड क्या है उसकी 70 किलोमीटर पर आवर। यहां से चलती है 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। और दूसरी रेल बी से प्रातः 10 बजे यहां से चलती है वो 10 ए एम पे, और स्पीड क्या है उसकी 110 किलोमीटर पर आवर। एक ही ओर रवाना होती है। दोनों रेलगाड़ियां कब मिलेंगी? तो देखो भाई, ये 8 बजे चलती है और ये 10 बजे चलती है। तो देखो दोनों का समय बराबर कर लो भाई, ये 10 बजे तक कितनी दूरी तय कर देगी? मान लो 10 बजे तक यहाँ पहुंची है 10 ए एम, ठीक है। 8 बजे चली थी, 10 बजे तक कितनी दूरी तय करेगी? चाल गुणा समय। तो चाल कितनी है? 70 किलोमीटर पर आवर, और समय 2 घंटे 8 से 10, तो यानी 140 किलोमीटर की दूरी ये तय कर लेगी। तो अब शेष दूरी कितनी बचेगी? ये तो यहाँ तक इसने तय कर ली, शेष दूरी बचेगी 500 में से 140 घटा दो, कितना बचेगा? 360। अब 360 किलोमीटर की दूरी दोनों मिलकर तय करेंगी, तो कितना समय लगेगा? क्योंकि 140 तो इसने अकेले ने कर ली 10 बजे तक। अब 10 बजे दोनों चलेंगी, 110 और ये 70 की स्पीड से, तो निकालना क्या हमें? समय। तो समय बराबर क्या होता है भाई? दूरी बटा आपेक्षिक चाल। दूरी कितनी है अब? 360, और चाल हो जाएगी अब दोनों एक दिशा में हो तो घट जाती है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में हो तो चाल जुड़ जाती है, क्योंकि जल्दी तय करेंगे ना इसको। 70 किलोमीटर ये चलेगी, 110 किलोमीटर एक घंटे में ये चलेगी, दोनों जोड़ देंगे। दूरी बटा आपेक्षिक चाल यानी रिलेटिव स्पीड कितना हो जाएगा? 180 किलोमीटर पर आवर। 180 से कैंसिल करेंगे दो बार, यानी 2 घंटे में वो मिल जाएंगी। कब से? 2 घंटे बाद, 10 बजे के 2 घंटे बाद। गलती से यहाँ मत जोड़ देना 8 में 2, ठीक है। तो 2 जोड़ेंगे तो 10 ए एम प्लस टू आवर्स जोड़ दो इसमें, कितना हो जाएगा भाई? तो बारह बजे समय चेंज हो जाता है ना ए एम पी एम, तो क्या हो जाएगा? बारह पी एम पर दोनों ट्रेनें मिलेंगी, option B. Question number fifty, दो स्थानों ए तथा बी के बीच की दूरी सत्तर किलोमीटर है। भाई दो स्थान हैं ए और बी, और इनके बीच की दूरी क्या है? सत्तर किलोमीटर। फिर बोला है दो कारें क्रमशः स्थान ए व बी से एक समय चलना प्रारंभ करती हैं। एक कार यहां से चलती है भाई और एक यहां से चलती है। यदि वे एक ही दिशा में चले तो सात घंटे में मिलती हैं। भाई एक दिशा में चले यानी ये भी साइड चले और ये भी आगे की तरफ चले तो मिलने में कितना समय लगेगा? सात घंटे। मान लो यहां मिलेंगी तो कितना समय लगेगा? सात घंटे, सात घंटे। तो इसका मतलब क्या हुआ भाई, पीछे वाली कार की स्पीड ज़्यादा होगी ना तभी मिल पाएंगे। यदि इसके ज़्यादा होती तो ये इसको ये मिल नहीं पाएगी क्योंकि ये आगे बढ़ती जाएगी, लेकिन इसकी ज़्यादा है इसका मतलब, ठीक है। किंतु यदि वह विपरीत दिशाओं में चलना प्रारंभ करें तो एक घंटे में मिलती है। भाई यहाँ से विपरीत दिशा में ये इस साइड चले और ये इस साइड चले तो फिर मिलने में कितना समय लगता है? एक घंटा, क्योंकि स्पीड बढ़ जाएगी ना, दोनों जुड़ जाएंगी और इस साइड बड़ी में से छोटी घट जाती है। एक दिशा में दोनों चल रही हो तो आपेक्षिक चाल दोनों का चालों का अंतर होता है और अपोजिट डायरेक्शन में हो तो दोनों का योग ही आपेक्षिक चाल होता है। तो देखो क्या निकालेंगे हम अब, हमारे पास क्या है, दूरी है और समय है, तो चाल निकालेंगे। आपेक्षिक चाल जब एक दिशा में चले, ठीक है, एक दिशा में चले तो आपेक्षिक चाल, आपेक्षिक चाल एक दिशा में चले आपेक्षिक चाल, तो एक दिशा में चलेंगे तो बड़ी चाल में से छोटी चाल घट जाती है। तो देखो भाई यहां से यहां मिलेंगी, बीच की दूरी कितनी है? सत्तर किलोमीटर, यानी सत्तर किलोमीटर इसको कवर करनी पड़ेगी। तो दूरी बटा समय, तो समय कितना लगता है उसको? सात घंटे, तो सात से भाग दे दो तो चाल क्या आ गई? दस किलोमीटर पर आवर। दोनों एक दिशा में चले तो आपेक्षिक चाल आ जाएगी दस किलोमीटर पर आवर। जब विपरीत दिशा में चले, दिशा में चले तो आपेक्षिक चाल विपरीत दिशा में, ये इस साइड चले और ये इस साइड, तो दूरी सत्तर किलोमीटर तय करेंगी और समय कितना? एक घंटा, तो दूरी बटा चाल, यानी कितनी चाल है? सत्तर किलोमीटर पर आवर। दोनों एक दिशा में चलती हैं तो सत्तर किलोमीटर पर आवर, और दोनों, दोनों एक दिशा में चलती हैं तो दस किलोमीटर पर आवर, और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चलती है एक दूसरे के, तो चाल कितनी हो जाएगी? सत्तर किलोमीटर पर आवर। तो हमने क्या माना था भाई, इसको मान लेते हैं एक्स किलोमीटर पर आवर पहली गाड़ी की चाल, और इसके मान लेते हैं वाई किलोमीटर पर आवर।
तो ये ज़्यादा है, ठीक है। तो दोनों का योग करेंगे x plus y kilometre per hour, तो चाल कितनी है 70, कि दोनों के जुड़ के कितनी है 70, क्योंकि विपरीत चलेंगे तो जुड़ जाती है और एक दिशा में चलेंगे तो घट जाती है। एक्स माइनस वाई, वाई कितना है, एक्स माइनस वाई 10 किलोमीटर पर आवर। तो इसको सोल्व कर लो भाई, कई बार बता रखा हो आपको, दो संख्या का योग और दो का अंतर दे रखा हो तो बड़ी संख्या निकालना हो तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, दोनों को जोड़ के दो से भाग 40, और छोटी संख्या निकालनी हो दोनों का अंतर को दो से भाग, 70 में से 10 घटाएंगे 60, 60 को दो से भाग देंगे 30। तो चाल क्या आ गई, एक्स का मान एक्स किलोमीटर पर आवर तीस, चालीस किलोमीटर पर आवर और वाई का मान 30 किलोमीटर पर आवर। इन पहली गाड़ी की चाल है 40 किलोमीटर पर आवर और इसकी स्पीड है 30 किलोमीटर पर आवर। ऑप्शन हो जाएगा 40 और 30, option B. Question number 51, एक बस टर्मिनल से प्रत्येक 10 मिनट के अंतराल पर 20 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से बसें छूटती हैं। बिकॉज बस टर्मिनल है यहाँ पे, मान लो यहाँ पे मान लो क्या है टर्मिनल, और यहाँ से प्रत्येक 10 मिनट में बस चलती है और बस की चाल क्या है 20 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। प्रत्येक 10 मिनट में, प्रत्येक 10 मिनट में चलती है बस, 10 मिनट हो गई अगली बस चल पड़ी, फिर 10 मिनट बाद अगली बस चल पड़ी, ऐसी चलती है। विपरीत दिशा से बस टर्मिनल की ओर आने वाले एक व्यक्ति को ये बसें पर बसें 8 मिनट के अंतराल पर मिलती हैं। एक व्यक्ति भाई यहाँ पे है व्यक्ति, और ये बस टर्मिनल की ओर आ रहा है और इसको प्रत्येक बस, प्रत्येक बस 8 मिनट के अंतराल से, अंतराल से मिलती है या क्रॉस करती है, ठीक है। भी चलती 10 मिनट के अंतराल से है, लेकिन व्यक्ति टर्मिनल की ओर आ रहा है, बस स्टैंड की ओर आ रहा है, तो उसको प्रत्येक 8 मिनट में वो बस मिलती है, ठीक है। व्यक्ति की गति बताएं, तो व्यक्ति के हमें क्या बताना है गति। तो आपेक्षिक समय देख लेंगे क्या है, आपेक्षिक समय, आपेक्षिक समय। तो देखो भाई यहां से चलती है 10 मिनट में और व्यक्ति को मिलती है प्रत्येक बस 8 मिनट में। यहां से प्रत्येक 10 मिनट में चलती है, लेकिन इसको प्रत्येक 8 मिनट में बस मिल जाती है, क्योंकि ये भी तो बस स्टैंड की तरफ बढ़ रहा है तो कवर हो जाती है। तो समय कितना लगता है भाई, 8 मिनट, 8 मिनट। कब, जब बस भी चल रही है और व्यक्ति भी चलता है, कि दूरी कुछ ये क्रॉस ये भी तय कर देता है, ठीक है। तो क्या करेंगे, समय, कौन सा समय, आपेक्षिक समय। यहां लिखो बस और यहां लिखो बस प्लस व्यक्ति।
प्रत्येक बस 10 मिनट में छूटती है, ठीक है, लेकिन व्यक्ति को कितने समय मिलती है? 8 मिनट में। बस प्लस व्यक्ति दोनों चलें तो समय कितना लगता है? 8 मिनट, ठीक है। वैसे तो 10 मिनट के अंतराल से है, लेकिन व्यक्ति भी चले तो 8 मिनट में मिल, मिल जाती है बस। यदि एक जगह खड़ा रहेगा तो प्रत्येक 10 मिनट में मिलेगी इसको, लेकिन ये कुछ चल रहा है इसलिए 8 मिनट में मिल जाती है बस। रेशियो करो इसका पाँच अनुपात चार, ये है समय का अनुपात, तो आप एक चाल निकाल लेंगे। चाल का अनुपात हमेशा समय का अनुपात का विपरीत होता है, तो चार अनुपात पाँच, ठीक है। तो बस का चाल कितनी है अनुपात में 4, और चार अनुपात की वैल्यू क्या दे रखी है भाई? 20 किलोमीटर पर आवर। चार अनुपात की वैल्यू 20 किलोमीटर पर आवर, तो एक अनुपात की वैल्यू आ जाएगी, 4 से भाग देंगे तो 5 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। एक अनुपात की वैल्यू 20 किलोमीटर पर आवर, एक अनुपात की वैल्यू 5 किलोमीटर पर आवर। अब देखो बस की चाल कितनी अनुपात में 4, बस प्लस व्यक्ति दोनों की चाल कितनी है 5। इसका मतलब व्यक्ति की चाल कितनी हुई, क्योंकि बस की तो 4 है, तो 5 में 4 घटा देंगे, व्यक्ति की चाल है 1, तो व्यक्ति की चाल हो जाएगी, व्यक्ति की चाल अनुपात में कितनी है 1, और एक अनुपात की वैल्यू 5 किलोमीटर पर आवर, तो व्यक्ति की चाल है 5 kilometre per hour. Option C. Question number 52, P 5 kilometre प्रति घंटा की गति से 6 घंटों तक यात्रा करता है तथा अगले 3 घंटों तक 6 किलोमीटर प्रति घंटा की घंटा से चलता है। पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत गति बताएं। भाई औसत गति क्या हो जाएगा? कुल दूरी बटा कुल लिया गया समय। देखो 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलता है और कितने समय चलता है? 6 घंटे। और फिर अगले 3 घंटों तक, भाई 6 घंटे के बाद अगले 3 घंटे क्या करता है ये स्पीड 6 किलोमीटर पर आवर कर देता है। तो उसको औसत गति बताना है, औसत चाल। तो औसत चाल क्या हो जाएगी? कुल दूरी बटा कुल लिया गया समय। तो कुल दूरी देखो भाई, 5 किलोमीटर की स्पीड है पर आवर की, और कितने घंटे चलता है? 6 घंटे। तो दूरी हो जाएगी चाल गुणा समय, यानी 30 किलोमीटर चला भाई यहाँ पे 30 किलोमीटर। फिर चाल 6 किलोमीटर पर आवर, समय 3 घंटे, यहाँ कितनी दूरी तय की? 6 गुणा 3 18 किलोमीटर। तो कुल दूरी हो जाएगी 30 और 18 48, और कुल समय कितना लिया? 6 और 3 9, दोनों को जोड़ देंगे, 3 से कैंसिल कर दो, 16 3 से 3, 16 बटा 3, 3 पाँच पंद्रह, एक बटा तीन, पाँच से एक बटा तीन kilometre per hour. Option B. Question number 53, एक लड़का 12 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से 10 किलोमीटर तक अपनी साइकिल से यात्रा करता है। पुनः वही लड़का 12 किलोमीटर प्रति घंटा 12 किलोमीटर तक अपनी साइकिल से 10 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है। कुल यात्रा के दौरान उसकी औसत गति बताएं।
देखो भाई, पहले चलता है 12 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से और कितना चलता है 10 किलोमीटर, और फिर चलता है 12 किलोमीटर और स्पीड क्या रखता है 10 किलोमीटर पर आवर। औसत चाल बताना है तो औसत चाल हो जाएगा कुल दूरी बटा कुल लिया गया समय। कुल दूरी कितनी है 10 और 12 22 किलोमीटर बटा कुल लिया गया समय। तो समय कितना लिया देखो भाई, समय कैसे निकालेंगे, दूरी बटा चाल, दूरी बटा चाल क्या आएगा समय प्लस दूरी बटा चाल, टोटल सम आ जाएगा। कैंसिल कर लो, दो से करेंगे पाँच बटा छः, छः बटा पाँच, ऊपर क्या है बाईस बटा में, अब जोड़ लो इसे, जोड़ना हो तो देखो हर में कॉमन क्या है, कुछ भी कॉमन नहीं है, तो क्रॉस गुणा कर दो, पाँच गुणा पाँच पच्चीस और छः गुणा छः छत्तीस, पच्चीस और छत्तीस जोड़ेंगे तो इकसठ, इकसठ बटा नीचे दोनों का गुणनफल लिख दो, छः गुणा पाँच तीस, इकसठ बटा तीस, तो तीस क्या हो जाएगा ऊपर चला जाएगा। ठीक है भैया, पाँच बटा छः प्लस छः बटा पाँच को जोड़ोगे तो क्या आएगा इकसठ बटा तीस, जोड़ के देख लेना एलसीएम लेके। मैंने कैसे बताया, कुछ भी कॉमन नहीं हो तो क्रॉस गुणा कर दो, पाँच गुणा पाँच पच्चीस, छः गुणा छः छत्तीस, पच्चीस और छत्तीस इकसठ बटा में दोनों का गुणनफल पाँच गुणा छः तीस, तो तीस ऊपर चला गया। ठीक है, अब ये कैंसिल होता नहीं है, नहीं होता है ना, तो क्या करेंगे इनकी गुणा कर दो, गुणा करेंगे तो हो जाएगा बाईस तीय छियासठ, छः सौ साठ बटा में इकसठ। अब भाग देंगे तो एक बार में जाएगा इकसठ, बचेगा पाँच, फिर भागना नहीं जाएगा जीरो, ठीक है, फिर दशमलव लगाएंगे, जीरो तारीख कितना हो जाएगा पाँच सौ, तो कितनी बार में जाएगा यानी आठ बार में, आठ से आठ, आठ से के अड़तालीस, चार सौ अठासी हो जाएगा आठ बार में। तो एक दशमलव तक ही बता रखा है आंसर, तो क्या हो जाएगा दस पॉइंट आठ kilometre per hour, option B. Question number fifty four, एक यात्रा का एक तिहाई भाग पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा से, लिखते चलो, एक तिहाई भाग पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा से, एक चौथाई भाग तीस किलोमीटर प्रति घंटा से, यानी जो भी यात्रा है उसका एक चौथाई भाग तीस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, तथा शेष भाग को पचास किलोमीटर पर आवर, शेष भाग को पचास किलोमीटर पर आवर की प्रति घंटा की से तय किया जाता है, तो पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत गति बताएं। तो क्या करेंगे, कुल दूरी बटा कुल लिया गया समय। तो दूरी ऐसी संख्या मानेंगे जो इन सबसे कट जाए। तो दूरी क्या मानेंगे, दूरी इन सभी से कट जाए। तो 25, 30 और 50 का एलसीएम मान लो, कितना हो जाएगा 150। लेकिन 150 इससे नहीं कटेगा, 3 से कट जाएगा, 4 से नहीं कटेगा, तो इसको भी 4 से गुणा कर दो। कितनी मान ली, 600। कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे इसको 10 से गुणा कर दो, 15 से गुणा कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमें ऐसी संख्या मानना है ताकि इनको काटने में दिक्कत न आए, ठीक है। तो देखो एक तिहाई, तो 600 का एक तिहाई करेंगे कितना आ जाएगा भाई, 200 किलोमीटर। एक बटा चार करेंगे 600 का तो कितना आ जाएगा, 150 किलोमीटर। अब शेष कितना बचेगा, देखो 200 और 150, 350, 350 को 600 में से घटा देंगे, शेष कितना बचेगा, 250। ये दूरी आ गई। हमें क्या निकालना है, औसत गति। औसत गति, तो औसत गति क्या होता है भाई, कुल दूरी बटा कुल लिया गया समय। तो कुल दूरी कितनी हो गई, 600, जोड़ेंगे 200, 150 और 250 को जोड़ेंगे तो 600। कुल लिया गया समय, तो देखो समय कितना लेगा, ये तय करेगा पच्चीस आठे दो से, यानी 8 घंटे में। 30 से करेगा 30 गुणा 5 150, यानी 5 बार में 5 घंटे में तय करेगा, तो 5 घंटे यहाँ लगेंगे। 50 की स्पीड से जाएगा 250 किलोमीटर, तो 50 से भाग देंगे तो 5 घंटे यहाँ लगेंगे, ठीक है। तो कुल दूरी है 600 और कुल लिया गया समय है 8 5 13 और 5 18, 18 से भाग दे दो, 6 से करेंगे तो 100 और 6 से 3, 100 बटा तीन यानी तैंतीस सही एक बटा तीन kilometre per hour. Option B. Question number 55, एक व्यक्ति कार द्वारा एक निश्चित दूरी तय करता है, वह कुल यात्रा का 30% भाग 20 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से, 60% भाग को 40 किलोमीटर प्रति घंटा से तथा शेष बची दूरी को 10 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करता है। कुल यात्रा की औसत गति बताएं। मैं तीन भागों में बांटकर तय करता है। पहले चलता है वो 30% भाग 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, 30% भाग, 30% का मतलब वही क्या हो जाएगा, 30 बटा सौ यानी तीन बटा दस, दस भाग, ठीक है। फिर 60% भाग 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, 60% का मतलब 60 बटा सौ यानी तीन बटा पाँच भाग।
और स्पीड है 40 की। फिर शेष भाग को करता है भाई 10 किलोमीटर पर आवर, तो शेष कितना बचेगा? 30 और 60 90, 10% भाग को, यानी 1/10 भाग को। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, दूरी मानेंगे। दूरी 20, 40 और 10 का एलसीएम क्या आएगा? 40। लेकिन 40 मानने से दिक्कत आएगी, क्या आएगी भाई? यहां करेंगे 3/10 करेंगे कितना आ जाएगा? 12। लेकिन 12 को 20 से भाग देंगे फिर भिन्न के रूप में आएगी संख्या, इसलिए क्या करो, इनका भी एलसीएम ले लो, 10 5 और 10 का एलसीएम क्या आएगा? 10, तो इससे भी गुणा कर दो 10 से, तो कुल दूरी कितनी हो जाएगी? 400 किलोमीटर। दूरी कितनी भी मान लो भाई, एवरेज तो वही आएगा। ठीक है, 40 से 400 किलोमीटर। अब देखो 3/10 करेंगे 400 का तो कितना हो जाएगा? 0 से 0 कैंसिल, 40 गुणा 3 120 किलोमीटर। इसका च-, 3/5 करेंगे 400 का, 5 से 8 80, 80 गुणा 3 240 किलोमीटर। 1/10 करेंगे तो कितना हो जाएगा? 40, ये हो जाएगा 40 किलोमीटर। ठीक है, हमें निकालना है औसत गति, तो औसत गति क्या हो जाएगी? कुल दूरी बटा कुल लिया गया समय। तो कुल दूरी कितनी है? 400 किलोमीटर, और कुल लिया गया समय देखो भाई 20 की स्पीड से जाएगा 120 किलोमीटर, कितना लेगा? 120 को 20 से भाग देंगे तो 6 घंटे, प्लस 240 किलोमीटर की दूरी तय करेगा 40 की स्पीड से तो 6 घंटे में, और 400 को, अ, 40 को 10 से भाग देंगे 4 घंटे, तो 400 बटा 12 और 4 16, 16 से भाग दे देंगे, 16 गुना 2 32, बचेगा 8, 16 पाँच अस्सी, 25 kilometre per hour, option A. Question number 56, एक आदमी अपनी संपूर्ण यात्रा को 3 बराबर भागों में बांटकर क्रमशः 20 किलोमीटर प्रति घंटा, 30 किलोमीटर प्रति घंटा एवं 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, तो संपूर्ण भाग के दौरान उसकी औसत चाल कितनी होगी? भाई यात्रा को बराबर 3 भागों में बांटता है और स्पीड रखता है 20 किलोमीटर पर आवर, 30 किलोमीटर पर आवर और 60 किलोमीटर पर आवर। तीनों भाग बराबर है। अब की बार दूरी क्या मान लेंगे? एक भाग की दूरी।
या प्रत्येक भाग की मान लो, प्रत्येक भाग की दूरी, प्रत्येक भाग की दूरी क्या हो जाएगी, इन तीनों का एलसीएम मान लो 20, 30 और 60 का एलसीएम, एलसीएम कितना आएगा 60, 20, 30 और 60 का एलसीएम 60, प्रत्येक भाग की माननी भाई हमने, तो ये कितना हो जाएगा 60 किलोमीटर, ये भी 60 किलोमीटर, क्योंकि तीनों भाग बराबर हैं। ठीक है, निकालना क्या है औसत चाल, तो औसत चाल क्या हो जाएगा कुल दूरी बटा कुल समय। तो कुल दूरी कितना हो जाएगा, अब की बार ये नहीं मानेंगे कि तीनों भाग बराबर हैं प्रत्येक भाग की ही, तो 1 2 और 3, 60 गुणा 3 180 किलोमीटर, और कुल लिया गया समय 20 से स्पीड से जाएगा कितना समय लगेगा 3 घंटे, 30 की स्पीड से जाएगा 60 किलोमीटर तो 2 घंटे, और 60 की स्पीड से जाएगा 60 किलोमीटर 1 घंटा। दूरी बटा समय 160 बटा समय लगा 3 2 5 और 1 6 घंटे, यानी 30 किलोमीटर पर आवर औसत चाल, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 57, एक बस क्रमशः 3 लगातार प्रत्येक 3 किलोमीटर लंबी सुरंग को क्रमशः 10 किलोमीटर प्रति घंटे, 20 किलोमीटर प्रति घंटे तथा 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से पार करती है, उसकी औसत गति बताएं। इस क्वेश्चन को सोल्व करके आंसर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।